Hello everyone, welcome to ARRIVEOnlineclasses. This is Praveen here. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं very important topics of mathematics for JBT. JBT में 30 नंबर का मैथ्स पूछा जाता है और यहाँ पे अगर आपको मैथ्स पढ़ना है तो सबसे पहले मैं प्रेफर करूँगी कि आपको एन सी ई आर टीज़ पढ़नी चाहिए फ्रॉम क्लास 6 टू 10। अभी टाइम है, आप पढ़ सकते हैं इनको। और सबसे मेन फोकस आपको 6 टू 8 करना है। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इन्हीं क्लासेस से पूछे गए हैं और कुछ क्वेश्चन आपके 9th और 10th से भी पूछे गए हैं, जैसे साइन थीटा वगैरह भी जो क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिखे हैं आपको यहाँ से आइडिया लग जाएगा। पहली बात, नंबर सिस्टम बहुत बेसिक चीज़ है। नंबर सिस्टम, प्राइम नंबर वगैरह छोटी, बहुत छोटी क्लासेस में हम इनको पढ़ते हैं, तो इनकी क्लियर कट नॉलेज होनी चाहिए। डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्वेश्चन पूछे हुए हैं यहाँ से। प्राइम एंड कंपोजिट नंबर, भाज्य और अभाज्य संख्याएं, ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों के लिए यहाँ पे मटेरियल रहेगा। इसके बारे में है, रेसिप्रोकल पर, प्रतिलोम के बारे में है, रोमन नंबर्स जैसे हम 1 लिखते हैं ऐसे, ठीक है, 5 लिखते हैं ऐसे, सॉरी ये 10 के लिए 5 इस तरह से लिखते हैं। तो ये रोमन नंबर सिस्टम के बारे में इजी सा क्वेश्चन एक पूछ रखा था आपको। मल्टीप्लिकेशन से क्वेश्चन जो है डेसिमल्स में दिया हुआ है उसको मल्टीप्लाई करके बताओ कितना आएगा, इस तरह के क्वेश्चन जो है वो दे रखे थे, वो आपको करने हैं। सिंपल मल्टीप्लिकेशन भी पूछा हुआ था, जैसे 4 डिजिट नंबर इंटू 4 डिजिट नंबर क्या आएगा, तो ऐसे क्वेश्चन तो आप ऐसे ही, अ, सॉल्व कर लेंगे। फाइंड द वैल्यूज में आपको प्लस माइनस, अ, जो है वो, अ, डिवीजन या फिर मल्टीप्लिकेशन गुणा भाग वाले क्वेश्चन जो है वो देखने को मिले हैं, बट ये डेसिमल्स में या फिर ये फ्रैक्शंस में पूछे हुए थे। फ्रैक्शंस यानी जैसे ऐसे बटे में है ना, हिंदी में बोलते हैं 2/3 है ना, ऐसे, तो हिंदी मीडियम वालों के लिए भी इजी रहेगा। तो फाइंड वैल्यूज वाले क्वेश्चन भी ज़्यादा पूछे गए हैं, मतलब हर पेपर में ही पूछे गए हैं। Find unknown numbers, unknown numbers आपको फाइंड करने हैं, जैसे कोई सीरीज, ये थोड़ा सा आप मान सकते हो कि रीजनिंग टाइप में क्वेश्चन पूछा है कि आपको एक नंबर दिया, दूसरा दिया, तीसरा गायब कर दिया, फिर अगला दिया कि यहाँ पे क्या आएगा इसकी जगह पे, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा रीजनिंग वाली ट्रिक्स लगानी पड़ती हैं। इसके बाद ट्रायंगल और उसके टाइप, त्रिभुज और उसके प्रकार, बहुत ईजी, अ, क्वेश्चन, जैसे, अ, तीनों भुजाएँ बराबर हैं ट्रायंगल की, all sides are equal, equilateral triangle, ठीक है, इस तरह समबाहु त्रिभुज भी समबाहु त्रिभुज आपने पढ़ रखा है बचपन में, वही चीज़ें यहाँ पे आपको एक बार रिकॉल करनी है, आप फॉलो कर सकते हैं। सिक्स्थ का ये ट्रायंगल वगैरह में अच्छा, बहुत अच्छा दे के रखा है एनसीईआरटी में। नेक्स्ट है आपका जैसे, अ, फाइंड, अ, डिफरेंट वैल्यूज, ठीक है, इस तरह से इस तरह का क्वेश्चन फ्रैक्शन में जिससे प्लस करके क्या आएगा, ऐसे क्वेश्चन। लाभ व हानि के, प्रॉफिट लॉस के क्वेश्चंस पूछे हैं कि इतना आ, सामान लिया, इतना बेच दिया, इतना ऐसा हुआ तो कितना लाभ हानि हुआ, इस तरह क्वेश्चन। हालांकि लाभ प्रतिशत यानी प्रॉफिट परसेंटेज और लॉस परसेंटेज भी आगे पूछा हुआ, ठीक है, थोड़ा सा एडवांस। ट्राइंगल बता दिया मैंने, यहाँ पे मैंने ट्राइंगल की जगह जो है वो रेक्टेंगल लिखना था, जिसे हम आयत कहते हैं, ठीक है, जिसकी आमने सामने की दोनों भुजाएं बराबर होती हैं, आयत उसे हम कहते हैं। उसके बारे में क्वेश्चन। पेरीमीटर, परिमाप, परिमाप के बारे में आपसे पूछा जाता है कि परिमाप होता है सभी साइड्स का जो, ठीक है, यहाँ पे तो चलो खैर अब टॉपिक की डिटेल्स तो कहीं बाद में डिस्कस करेंगे। परिमाप भी आपको छोटी क्लासेस में अच्छा मिल जाएगा, फिफ्थ सिक्स में हम पढ़ते हैं। एरिया के बारे में, क्षेत्रफल, क्षेत्रफल आपका सिक्स टू टेंथ चलता है अलग अलग टॉपिक्स को लेके। मेनली जो एरिया पूछा हुआ है वो सर्कल का सबसे ज़्यादा पूछा हुआ है और एक जगह पे कोन का, शंकु का भी पूछ रखा है। लार्जेस्ट वैल्यू के बारे में कुछ क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिले थे। प्रतिशत, परसेंटेज के बारे में आपको नॉलेज कैसे निकालते हैं परसेंटेज, इसके बारे में। सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन थे, जैसे पूरा लिख दिया कि x x two x plus three y, मतलब कुछ भी ऐसी सिचुएशन आपको दे दी कि इसको सिंप्लीफाई करो क्या आएगा, ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन। इसके बाद सर्कल एंड रेडियस, वृत्त और त्रिज्या के बारे में क्वेश्चन पूछे हुए हैं। एरिया ऑफ द सर्कल, वही वृत्त का क्षेत्रफल। स्पीड के बारे में क्वेश्चन, और स्पीड जो है वो ट्रेन वाली स्पीड से ज़्यादा, <laughs> मतलब एक ट्रेन इतनी स्पीड से चलती है, इतना डिस्टेंस ट्रैवल करती है इतने टाइम में, वैसे वाले क्वेश्चन थे यहाँ से student. Angle and its type, ये भी बेसिक छोटी क्लासेस के क्वेश्चन है। कोण और उसके प्रकार, ठीक है, न्यून कोण, ठीक है, जो आप क्या कहते हैं नब्बे डिग्री का कोण होता है, इस तरह के सिंपल क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिले हैं। प्रॉफिट परसेंटेज मैंने बताया कि यहाँ से क्वेश्चन पूछा हुआ है। सेमी सर्कल का क्वेश्चन, अर्धवृत्त जिसे हम कहते हैं। डिविजिबिलिटी के क्वेश्चन कि एक वैल्यू दे दी, अब बताना है कि ये वैल्यू जो है, जैसे कुछ भी मान लो फोर डिजिट का कोई वैल्यू है, तो इसको जो है ये किससे डिवाइड हो जाएगा। तो डिविजिबिलिटी के क्वेश्चन भी इजी होते हैं, इसके लिए कुछ ट्रिकी रूल्स आप फॉलो करते हो तो। ये क्वेश्चन स्टूडेंट अगर आपने पहले CTET का पेपर अगर दिया होगा तो वहाँ पे भी सेम ये जो टॉपिक्स हैं देखने को मिलते हैं। जिसने CTET की अच्छी तैयारी करी है उसको यहाँ पे फ़ायदा मिल जाएगा, या जो मैथ्स बैकग्राउंड से रहता है उसको तो खैर फ़ायदा है ही, वो तो ऐसे कर लेगा इन क्वेश्चन को जिसने प्लस वन और प्लस टू में मैथ्स पढ़ा है। नेक्स्ट रेंज जिसे हम परिसर कहते हैं, एलसीएम और एचसीएफ वाला लघुत्तम समापवर्तक कहते थे जिसे हम हिंदी में, वहां से क्वेश्चन है। क्वाड्रिलेटरल विकर्ण जिसे कहते हैं, मीन वाले क्वेश्चन, माध्य जिसे हिंदी में कहते हैं, ये भी देखने को मिले। रेशो, रेशियो निकालने को आ जाता है, अनुपात जिसे कहते हैं। यहाँ पे मुझे समझ नहीं आ रहा था कि इस टॉपिक को मैं कैसे लिखूं, ए बी सी वाले क्वेश्चन, जैसे वो फॉर्मूलाज होते हैं ए बी सी डी वाले, इवन फॉर्मूला भी पूछ रखा था। आई थिंक कि आपको थोड़े uh, एक तो एट्थ क्लास में ये क्वेश्चन शायद है और टेंथ क्लास में भी कुछ ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन जो हैं, प्रायिकता के क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन होते हैं प्रोबेबिलिटी के भी, और ये बेसिक क्लासेस में भी आप पढ़ सकते हो इनको। डिस्टेंस, दूरी से क्वेश्चन पूछे गए हैं। एवरेज निकालने को आया है, औसत निकालना है, ये भी बेसिक टॉपिक है, सभी कर लेते हैं। नंबर पूछ रखे थे, प्राइम नंबर वन टू हंड्रेड कितने होते हैं, तो अगर आपको प्राइम नंबर पता होंगे तो आप ये भी कैलकुलेट कर पाएंगे। इस तरह का एक क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। आ, मुझे नहीं पता ये कौन से टॉपिक से रिलेट करता है, बट इसलिए मैंने यहाँ पे क्वेश्चन ही लिख दिया कि ऐसे कुछ क्वेश्चन भी होते हैं। सिंपल इंटरेस्ट के बारे में, जिसे हम साधारण ब्याज कहते हैं, पाइथागोरस थ्योरम का भी रेयर क्वेश्चन था, रेयर क्वेश्चन ये था, ठीक है। इवन नंबर और ऑड नंबर के बारे में क्वेश्चन पूछा हुआ था, ठीक है। <clears throat> इवन नंबर और ऑड नंबर को सम और विषम संख्याएं जिन्हें हम कहते हैं, फैक्टर गुणनखंड, ये भी आपको बेसिक क्लासेस में मिलते हैं। क्यूब रूट घनमूल के बारे में पूछा हुआ था। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन मैंने एक लिख रखा है कि अगर एक ट्रेन जो है 240 मीटर लॉन्ग जो है पास करती है पोल और कितने 16 सेकेंड में, तो स्पीड आपको बतानी है ट्रेन की। इस तरह के क्वेश्चन जो है देखने को मिले हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट जो है वॉल्यूम ऑफ द कोन, वही कोन जैसे शंकु इसे कहते हैं आप हिंदी में, शंकु के कुछ क्वेश्चन वही बताया, वॉल्यूम आयतन पूछा गया था। और कॉस टेन और साइन थीटा के क्वेश्चन जो है ये रेयर क्वेश्चन था, ऐसा नहीं है कि हर एक पेपर में जो थे साइन थीटा कॉस थीटा और टेन थीटा के क्वेश्चन पूछे गए थे, ये रेयर क्वेश्चन स्टूडेंट पूछे गए थे यहाँ से। टेंथ में हम पढ़ते हैं इनको, टेंथ एनसीईआरटी आप फॉलो कर सकते हैं। और कुछ बेसिक कंसेप्ट जो है मैथमेटिक्स के देखने को मिले हैं, जैसे अगर किसी संख्या को हम जीरो से डिवाइड करते हैं तो क्या आता है, एक से डिवाइड करते हैं तो क्या होता है, एक से अगर किसी संख्या को हम जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं, एक से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आएगा, ठीक है, रेसिप्रोकल इनवर्स क्या हो जाएगा इसका, इस तरह के बेसिक कुछ चीज़ें जो है स्टूडेंट पूछी गई हैं। मैथमेटिक्स की बेसिक्स आपको पता होने चाहिए और वो पता तभी लगेंगे वो एनसीईआरटी से कुछ कुछ चीज़ें बीच में दे के रखी हैं। और बुक्स का अगर मैं बताऊं आपको तो बुक्स वही है कि मैं तो प्रेफर करूंगी कि आप एनसीईआरटी सिक्स टू टेंथ एनसीईआरटी अगर पढ़ सकते हो तो इन्हीं को पढ़िए। और मैथमेटिक्स के लिए आप जो है आ, कोई बुक फॉलो करना चाहते हैं तो आप लूसेंट की भी मैथमेटिक्स की बुक आती है, क्योंकि मैं लूसेंट की बुक्स बता रही हूँ आपको, क्यों? क्योंकि उसमें एक जगह पे सारा सब कुछ आपको इस पेपर के लिए तो सारा सब कुछ मिल ही जाता है। लेकिन मैं सबसे पहले आपको यही कहूँगी कि आप एनसीईआरटीज ही फॉलो करें पहले, ज़्यादा टाइम नहीं लगता, उतना भी टाइम नहीं लगता। अगर आप तीन तीन चैप्टर, चार चार चैप्टर एक दिन में आराम से निकाल सकते हो। छोटी क्लासेस के तो बड़े आराम से निकाल सकते हो। तो इसलिए हो सके तो एन ही फॉलो करें। अगर आपके पास एन नहीं है तो आराम से आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं एन और ऐसी भी एप्लीकेशंस आती हैं स्टूडेंट गूगल प्ले स्टोर पे, जिस जहाँ पे आपको एन की बुक्स के चैप्टर के साथ साथ चैप्टर में जो एक्सरसाइज क्वेश्चन होते हैं उनके सॉल्यूशन भी मिलते हैं। तो कहीं पे आप अटक जाएं तो वहाँ पे विद सॉल्यूशन होगा, आप वहाँ से उसका सॉल्यूशन दे के अपने क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। साथ में प्लस आप जो है प्रीवियस ईयर की बुकलेट तो ज़रूर ही ले लें स्टूडेंट, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। मैं प्रीवियस ईयर की बुकलेट जो है वो आजकल जो आपको प्रेफर करूंगी वो स्वर्ण पब्लिकेशन की करूंगी। बहुत अच्छा मटेरियल दे रहे हैं, बहुत अच्छे तरीके से प्रेजेंट करा है क्वेश्चन पेपर्स को। और स्टूडेंट ओमेगा की बुक भी आप ले सकते हैं, ओमेगा पब्लिकेशन की बुक भी, ये बुक भी अच्छी है। दोनों में से कोई भी बुक आप ले सकते हैं। <clears throat> ओके, तो मैंने आपको सॉरी मैंने आपको पिछली वीडियो में स्टूडेंट्स बता दिया है, साइकोलॉजी, इंग्लिश और हिंदी का सिलेबस बता चुकी हूँ मैं आपको, और आज हमने मैथ्स का सिलेबस भी देख लिया। जेबीटी टेट के लिए स्टूडेंट मैंने आपको बताया कि हम लोग जल्दी एक सीरीज़ लेके आने वाले हैं, तो आप चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन हर एक वीडियो का मिलता रहे। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice time and take care.